हेलो दोस्तों, welcome back to medical Wallah। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MP State Ayush counselling की रजिस्ट्रेशन को लेकर। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस है, ठीक है। आ, आप देखकर बिल्कुल कर सकते हो और आपको हो सके तो आप खुद भी कर सकते हो या फिर किसी साइबर कैफ़े वगैरह पे आप जाके इजीली ये कर पाओगे, ठीक है ना। इसे आ, मतलब कैसे करना है इस वीडियो में हम देखेंगे। सबसे पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, ठीक है, ताकि आपको फ्यूचर अपडेट टाइम पर मिल जाए। दोस्तों ये MP State Ayush counselling का ऑफिशियल वेबसाइट है, एम पी ऑनलाइन, ठीक है, Ayush dot M P online dot G O V dot in, ठीक है। यहाँ पर आपको जो फर्स्ट साइट है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है, यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन करना है। सेकंड साइट है document verification slot booking status, यानी कि यहाँ पर आ, मतलब कौन सी कॉलेज में कितने स्लो, स्लॉट बुक हो चुके हैं, कौन सी डेट को, वो सारा स्टेटस यहाँ पर दिखेगा दोस्तों, ठीक है। और थर्ड जो है वो है डुप्लीकेट रिसिप्ट। आप जब रजिस्ट्रेशन कर लोगे उसकी रिसिप्ट यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, या फिर जब आप चॉइस फिलिंग करोगे ट्वेंटी नाइन ऑफ सितंबर से, तब यहाँ से चॉइस फिलिंग की जो रिसिप्ट है वो भी डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। तो दोस्तों हम बात करें रजिस्ट्रेशन की, तो आप यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर ओपन हो जाएगा रजिस्ट्रेशन। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली आपका टाइप करना है नीट का रोल नंबर। दोस्तों पहली चीज़ तो ये है कि रजिस्ट्रेशन के टाइम आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। यहाँ पर ओनली आपको सिर्फ आपका एक फ़ोटो, पासपोर्ट साइज फ़ोटो और एक सिग्नेचर अपलोड करना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नीट का रोल नंबर टाइप कर लेता हूँ अपने भाई का, ठीक है, ठीक है, क्योंकि मैंने तो इस बार नीट दी नहीं थी, ठीक है, मेरे भाई ने दी थी, जो कि अभी एम बी बी एस कर रहा है एम जे मेडिकल कॉलेज से, उसका सेशन स्टार्ट हो चुका है। आप चाहो तो आ, उसने अभी स्टार्ट किया है M B B S daily blogs, मतलब M B B S diaries, sorry ना, M B B S diaries. आप उसके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर एम बी बी एस की लाइफ कैसी होती है गवर्नमेंट कॉलेज में, तो वो आप देख सकते हो, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डली हुई है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो इतना डेट ऑफ बर्थ इधर फिल करना है, इसके बाद में कैप्चर फिल करना है, कैप्चर में जो भी दिया हो, ठीक है। ओके दोस्तों, इस तरीके से आपको डाटा फिलअप करना। दोस्तों मैं एक सिंपल लड़का हूँ, सीधी सी बात ये है, अगर आपको कोई अदर यूट्यूबर होता ना तो वो यहाँ पर सारी चीज़ें ब्लैंक करता, इन्हें छुपाता, ठीक है, इस तरीके से। लेकिन मुझे कोई इतना शौक नहीं है सारी चीज़ें मतलब छुपाने का, ठीक है, क्योंकि जो चीज़ रियल आपके सामने आएगी तो वो ज़्यादा सही रहेगा। आप क्लियर फेस कर पाओगे कि क्या क्या आपको दिखेगा जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे, किस तरीके से करना है। जैसे यहाँ पर अपने रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल किया, उसके बाद में आपका नीट का रोल नंबर आ जाएगा, नीट की रैंक आ जाएगी जो कि मेरे भाई की थी सोलह हज़ार सात सौ इक्यावन, नीट स्कोर था छः सौ तेईस अजय, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों अब बात आती है क्या क्या आपको फिल करना रहेगा, ठीक है। ये तो डाटा ऑटोमेटिक दिया रहेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है ईमेल आईडी, ठीक है। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि ये ईमेल आईडी वही हो जो आपने नीट यूजी के फॉर्म के टाइम दी हो, ठीक है। कोई सी भी ईमेल आईडी यहाँ पर आप डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ईमेल आईडी डालने के बाद उसे यहाँ पर कंफर्म करना है आपको, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर देना है। ये भी ज़रूरी नहीं है कि जो आपने उस टाइम दिया हो वही दी होना चाहिए, ठीक है। Candidate should have valid email ID and mobile number for future correspondence, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको वही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना है जो कि एक्टिव हो, ठीक है, ताकि आपको फ्यूचर में कुछ भी अपडेट मिल सके, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना, उसके बाद में एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी डालना है, आपको दो मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है, जो एक्टिव हो, ठीक है। यहाँ पर एक मेन डाल दो और यहाँ पर आपके पास अगर दो नहीं तो आप अपने फादर का, आपके पेरेंट्स का, भाई का, किसी का भी डाल सकते हो, ठीक है, पापा मम्मी जिसका भी आप डाल सको, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों ये हो गया यहाँ पर अल्टरनेट मोबाइल नंबर और कम्युनिकेशन एड्रेस, ठीक है। सीधी सी बात दोस्तों, आप यहाँ पर नॉर्मली आपका जो लोकल एड्रेस है जो कि आपके आधार कार्ड में और आपके डोमिसाइल जहाँ का बना हुआ वहाँ का आपको कम्युनिकेशन एड्रेस डालना है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों नीचे आती है एमपी डोमिसाइल सर्टिफिकेट डिटेल्स, ठीक है। यहाँ पर आपको करना है एमपी डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो आपका है, डोमिसाइल जो बना हुआ, अगर आप एमपी से हो, ठीक है, यहाँ पर अगर आप अदर स्टेट से हो ना तो आपको यहाँ पर नो क्लिक करना पड़ेगा। Are you domicile of Madhya Pradesh, तो आपको यहाँ पर यस क्लिक करना होगा, और अगर आप एमपी से नहीं हो तो आपको यहाँ पर नो क्लिक करना है, ठीक है। Non domicile candidate will not eligible to participate in the government college, यानी कि जो अदर स्टेट के हैं वो इसमें काउंसलिंग पार्टिसिपेट तो कर सकते हैं, लेकिन वो गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस नहीं कर सकते, वो सिर्फ प्राइवेट कॉलेज के लिए ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप अदर स्टेट से हो तो आपको यहाँ पर नो क्लिक करना है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको, ठीक है, उसके बाद में अगर आप नो क्लिक कर देते हो तो आपको डोमिसाइल की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पर कुछ भी फिल नहीं करना अदर स्टेट वालों को, और एमपी के हो तो आपको यहाँ पर यस क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो किसके द्वारा इशू किया गया है वो उस पर लिखा हुआ है, ठीक है। आ, मतलब एडिशनल तहसीलदार है, ऑथराइज्ड ऑफिसर है, ठीक है। तो ऑथराइज्ड ऑफिसर को आ, शायद प्राधिकृत अधिकारी आ, दिया होगा, ठीक है। हाँ, तो आप जो भी उसमें दिया हो वो आपको टाइप करना जिसके द्वारा इशू किया गया है। यहाँ पर enter designation of issuing authorised officer, यहाँ पर भी दोस्तों आपको ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पर फिल करो, पहली चीज़ तो ये, आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हो इस वाले को, ठीक है, और चाहो तो इसमें ये वाला ऑप्शन फिल भी कर सकते हो, इसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है उसका जो रेफरेंस नंबर है वो यहाँ पर आपको टाइप करना रहेगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसके बाद में आपको प्लेस ऑफ इशूइंग ऑफिस, मतलब जहाँ से आपका ये इशू किया गया है उस प्लेस का नाम डालना है और यहाँ पर इशू की डेट डालनी है, जिस दिन आपका डॉक्यूमेंट इशू किया गया उसकी डेट। ये डेट भी दोस्तों जो है आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट उस पर जो है मेंशन की हुई है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों आपको नीचे आके आप अगर किसी पर्टिकुलर क्लास से बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पर वो डालना है। अगर आप सैनिक कोटा में आते हो, फ्रीडम फाइटर में आते हो या पी डब्ल्यू डी में आते हो, ठीक है, इस तरीके से आपको फिल करना। अगर आप किसी में नहीं आते हो तो आपको कुछ भी क्लिक नहीं करना है यहाँ पर। दोस्तों कुछ लोगों को ये भी डाउट होगा कि गवर्नमेंट कोटा Ayush Counseling में है या नहीं। दोस्तों गवर्नमेंट कोटा Ayush Counseling में नहीं है, अगर वो होता मान लो, ठीक है, वैसे रूल बुक में नहीं दिया है और मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इस बार गवर्नमेंट कोटा मतलब इस बार क्या फर्स्ट टाइम ही आना था क्योंकि M B B S counselling में था, लेकिन Ayush Counseling में वो नहीं है। अगर होता तो यहाँ पर आपको गवर्नमेंट कोटा का जो ऑप्शन दिखाई देता, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन है कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट सिर्फ दोस्तों note OBC candidate who belong to creamy layer should not apply to OBC. जो क्रीमी लेयर में आते हैं जिनकी इनकम ज़्यादा लगभग छः या आठ लाख से ऊपर है, वो लोग ओबीसी कैटेगरी में अप्लाई ना करें, वो यूआर कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। तो उन्हें यहाँ पर जो कैटेगरी में आपको यूआर सेलेक्ट करना है जिनकी इनकम ज़्यादा, बाकी जो जिस कैटेगरी से है उन्हें वो कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि ओबीसी कैटेगरी में, क्योंकि मैं ओबीसी में आता हूँ, ठीक है, तो are you do you have category caste certificate, yes. अगर आपने कैटेगरी सिलेक्ट करी तो आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट भी हो गई होगा। इसके बाद में आपको कास्ट सर्टिफिकेट का रेफरेंस नंबर डालना है, डेट ऑफ इश्यू डालनी है और यहाँ प्लेस ऑफ इशूइंग ऑफिस डालना है, मतलब जिस प्लेस पे ये इशू किया गया वो डालना है, और डेसी डेसिग्नेशन इशूइंग ऑफिसर, मतलब ये प्लेस डालना है, किसने इशू किया वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है आपको, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया, ठीक है। दोस्तों इसके बाद में है क्वालिफाइंग एग्ज़ाम डिटेल्स टेन प्लस टू, मतलब यहाँ पर आपको बारहवीं की जो है क्वालिफाई डाटा आपको सिलेक्ट करना, मतलब अपलोड करना होगा, फिल करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये है do you have Urdu Arabic Persian in tenth and twelfth class, no, ठीक है, आपके पास कोई एक्स्ट्रा लैंग्वेज थी ही नहीं, आपको नो सॉरी नो करना है, यस नहीं करना है ना, यहाँ पर आपको नो कर देना। इसके बाद में do you have passed twelfth class exam with English, physics, chemistry and biology या फिर बायोकेमिस्ट्री के, तो आपको यहाँ पर यस करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको ग्रैंड टोटल करना है, ग्रैंड ऑब्टेन मार्क्स करना है, तो ग्रैंड टोटल कितने थे वो करना है, और सब्जेक्ट ग्रुप, सब्जेक्ट ग्रुप आपको यहाँ पर पीसीबी सिलेक्ट करना है, क्योंकि मैक्सिमम जगह यही रहता है। और आप बायोकेमिस्ट्री वाले ब्रांच से हो तो आपको वो सिलेक्ट करना रहेगा यहाँ पर, ठीक है। बाकी मैंने अभी तक जो है अपनी लाइफ में बायोटेक्नोलॉजी, सॉरी ना, बायोटेक्नोलॉजी कोई सी भी स्कूल में देखा नहीं है कि ट्वेल्थ में सब्जेक्ट रहा हो, बाकी हो सकता है कहीं पे हो, ठीक है।
तो दोस्तों इसके बाद में आपको यहाँ पर ये सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर सारे सब्जेक्ट के जो आपको मार्क्स मिले हैं वो डालना है इस साइड, और इस साइड टोटल मार्क्स डालना है। जैसे कि इंग्लिश में हंड्रेड हंड्रेड, सभी में हंड्रेड हंड्रेड डालना है, और इधर जो भी आपको मार्क्स मिले हैं, ठीक है, वो आपको फिल करना है। जैसे इंग्लिश में आपको पचास मिले हैं, फिजिक्स में साठ मिले हैं, केमिस्ट्री में सत्तर मिले हैं, बायो में अस्सी मिले हैं, जो भी मिला वो आपको टोटल करना है और यहाँ पर टोटल डालना है। टोटल फाइव हंड्रेड रहता है तो फाइव हंड्रेड में से ओवरऑल तुम्हें कितने मिले, ठीक है, और परसेंट यहाँ पर फिल करना रहेगा, वो ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। जब ये मार्क्स डालोगे ना, परसेंट ऑटोमेटिक यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। जैसे मान लो यहाँ पर हम डालते हैं, बाकी ऊपर फिल करूँगा तो ही होगा, ठीक है, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा मैं अगर फिल करता हुआ चलूँगा तो। दोस्तों यहाँ पर और एक चीज़ का ध्यान रखना, जब आप आ, सारी चीज़ें फिल कर रहे होंगे ना तो उस टाइम दोस्तों टाइम आउट हो जाता है एक्चुअल में। जब आप धीरे धीरे देख देख कर करोगे तो इसको थोड़ा फास्ट करना रहेगा, अदरवाइज़ आपका लॉग आउट हो जाएगा। तो इसे थोड़ा इस जो प्रोसेस उसे फटाफट करना रहेगा, अदरवाइज़ अगर आपसे नहीं हो रहा हो तो आप ऑनलाइन साइबर का सहारा ले सकते हैं। दोस्तों इसके बाद में आपको नीचे आके स्लॉट बुकिंग सबसे मेन ये होता है, ठीक है। स्लॉट बुकिंग आपको, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है दोस्तों, क्योंकि स्लॉट आपको ऐसा सिलेक्ट करना है जहाँ पर आप इजीली पहुँच पाओ, आ, और मतलब सेंटर का नाम है ना, स्लॉट बुकिंग मतलब, और उस टाइम उस डेट को आप उस टाइम उस कॉलेज में पहुंच पाओ, ठीक है। जैसे कि हम मान लेते हैं मैं इंदौर का हूँ, ठीक है, तो मेरे को यहाँ पर सिलेक्ट करना है इंदौर, क्योंकि मैं इंदौर में आता हूँ, इंदौर का कॉलेज है यहाँ पर कौन सा है, government autonomous government autonomous Ashtanga Ayurvedic college Indore. इसमें कौन कौन से ऑप्शन दोस्तों जो सिलेक्ट कर सकते हो आप, भोपाल का पंडित खुशीलाल सिलेक्ट कर सकते हो, Hakim Syed Ziaul Hasan government autonomous Unani college select कर सकते हो, government autonomous Ayurvedic college Gwalior select कर सकते हो, government autonomous Ashtanga Indore select कर सकते हो, जबलपुर सेलेक्ट कर सकते हो, रीवा सेलेक्ट कर सकते हो, उज्जैन सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर होम्योपैथी भोपाल सेलेक्ट कर सकते हो, बुरहानपुर सेलेक्ट कर सकते हो। इतने ऑप्शन है। जो भी सेंटर आपके नियर बाय हो दोस्तों आपको वो सिलेक्ट करना है, ठीक है। और मैं सभी को बोलना चाहूँगा जो लोग भोपाल में कराना चाहते हैं उनके लिए तीन सेंटर अवेलेबल है, तो जहाँ तक कोशिश हो आप यूनानी या फिर होम्योपैथी में जाए, क्योंकि वहाँ पर भीड़ कम होगी तो आपका फटाफट जो वेरिफिकेशन हो जाएगा। क्योंकि मैं इंदौर की बात करूँ तो इंदौर के आसपास बहुत सारा क्षेत्र लगा हुआ, तो यहाँ पर इतने ज़्यादा लोग हो जाते हैं कि दो दो दिन तक आपका वेरिफिकेशन नहीं होता है, because लोग ज़्यादा हो जाते हैं, करने वाले कम रहते हैं। क्योंकि लास्ट ईयर मैं ही बताऊँ तो मुझे दो दिन परफेक्ट लग गए थे, मैं सुबह से आया था तो मुझे मेरा कल शाम को एकदम एंड टाइम पर हुआ था, ठीक है। तो हाँ, यहाँ पे आपको कोई सा भी एक सेंटर सेलेक्ट करना जो भी आपके नियर हो, जैसे मैं इंदौर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन डेट सेलेक्ट करनी है, यानी इक्कीस तारीख से लेकर ये चलेगा सत्ताईस तारीख तक, ठीक है। तो दोस्तों इक्कीस से सत्ताईस के बीच में जिस डेट को आप जा सको वो डेट आपको सिलेक्ट करनी है। मान लीजिए मैं 25 तारीख को चले जाऊंगा, ठीक है, तो मैं 25 को फ्री रहूँगा, जैसे आपका टाइम मैनेजमेंट जो भी हो सके उस हिसाब से आपको सिलेक्ट करना है। आपको शिफ्ट भी सिलेक्ट करनी है। हाँ, मैं सुबह 10 बजे पहुँच जाऊँगा तो हो सकता है मेरा शाम तक हो जाए, है ना। 10 से 1 के बीच में अगर चले जाऊँ या 2 के से 5 के बीच में चले जाऊँ, तो आपको कोई सी भी एक शिफ्ट सेलेक्ट करनी है। जैसे मैं मॉर्निंग शिफ्ट स्लिप मॉर्निंग शिफ्ट, ठीक है, सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे अब ये मेरा वेरिफिकेशन सेंटर स्लॉट बुकिंग हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर अपलोड करना है, आ, जो है अपलोड इमेज, ठीक है, यहाँ पर मुझे इमेज अपलोड करनी है, ठीक है, तो वो फ़ोन से नहीं हो जाएगी, फ़ोन से, ठीक है, अगर करना चाहो तो, बट अगर नहीं हो यहाँ पर आपको चूज़ फाइल करना है। और दोस्तों यहाँ से आप जा सकते हो, अगर किसी किसी के फ़ोन में अगर हो जाए तो नॉर्मली हो जाएगी, ठीक है, जैसे मेरे में हो रही है तो आप फ़ोन से भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। आपको नॉर्मली यहाँ से ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आपको यहाँ से दोस्तों फ़ोटो अपलोड हो जाएगी इजीली। फ़ोटो अपलोड करने के बाद में फ़ोन से ट्राई करिएगा, हो जाएगी, मेरे पास तो हो रही है, ठीक है। यहाँ पर अपलोड करोगे तो आपकी गैलरी में ऑप्शन ओपन हो जाएगा, गैलरी में से आपको फ़ोटो सेलेक्ट करनी और अपलोड ईजिली हो जाएगी, ठीक है। आपको फ़ोटो अपलोड करनी है, उसके बाद में दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट है जो कि आपको वेरिफिकेशन के लिए लेकर जाने हैं, जिसमें है आपको सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, साथ ही जो रजिस्ट्रेशन स्लिप आपको मिलेगी जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा वो स्लिप लेकर जाना है। इसके बाद में दोस्तों ये चीज़ तो हो गई, साथ ही दोस्तों आपको मार्कशीट लेकर जाना है टेंथ एंड ट्वेल्थ की, आपको इलेवंथ की मार्कशीट की नीड नहीं है। Proof of date of birth के लिए आधार कार्ड यूज़ कर सकते हो, नीट स्कोर कार्ड लेकर जाना है, एमपी डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेकर जाना है, कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है, इनकम सर्टिफिकेट लेकर जाना है, प्रूफ आईडी प्रूफ में आधार कार्ड आ जाएगा दोस्तों। आ, इसके अलावा दोस्तों आपको आ, साथ में ये सारे डॉक्यूमेंट है जो लेकर जाने हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास माइग्रेशन, टीसी, गैप सर्टिफिकेट और जो भी नीड रहती है एडमिशन में, जो डॉक्यूमेंट है बाकी आ, वो सारे आपको लेकर जाने हैं, ठीक है। साथ में वैसे रिक्वायरमेंट नहीं है लेकिन ज़रूरत कभी भी पड़ सकती तो साथ में ज़रूर लेकर जाए, ठीक है। बाकी दोस्तों लास्ट ईयर कुछ डॉक्यूमेंट मेरे से एक्स्ट्रा ले लिए थे, आ, तो वो आपके पास होना चाहिए। जैसे गैप सर्टिफिकेट आपका है तो आप लेकर जाए क्योंकि हम लोगों से लिया गया था। साथ ही आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स लेकर जानी है और ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ में आपको फोटोकॉपी का एक सेट लेकर जाना है, वो वहीं पर आप सबमिट हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद दोस्तों एक स्लिप मिलेगी, वेरिफिकेशन स्लिप, वो दोस्तों आपको लेकर जाना होगा। जब आप एडमिशन आपको कॉलेज अलॉट होगा ना तब उस टाइम ही वेरिफिकेशन स्लिप आपसे मांगी जाएगी, तो उसे संभाल कर रखना होगा जब वो आपको मिलेगी सेंटर से। दोस्तों ये रहा सब कुछ इन्फॉर्मेशन जो आप तक पहुंचानी थी। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर कुछ समझ में नहीं आया तो वो आप कमेंट कर सकते हो या फिर मुझे मेरे पर्सनल नंबर पे जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया वहाँ पर मैसेज कर सकते हो। अगर काउंसलिंग में आपको मेरी हेल्प चाहिए, चॉइस फिलिंग में, या आपको डर लग रहा है कि आपको कॉलेज नहीं मिलेगा, तो मैं हूँ आपकी हेल्प करने के लिए, आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूँगा और हंड्रेड परसेंट आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों थैंक यू सो मच और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, ठीक है। Thank you.